शहर के मध्य में हाउस ऑफ विस्पर्स खड़ा था। इसका अग्रभाग जीर्णशीर्ण था, रहस्यों को केवल डरावनी कहानियों में छिपाकर रखा जाता है। रोहन, काव्या और अहमद जिज्ञासा से भरे हुए हैं और युवा साहसी घर के बाहर तैयार खड़े थे, अपने भीतर छुपे रहस्यों का सामना करें। एक सामूहिक सांस के साथ किशोर चरमराते सामने के दरवाजे को धक्का देकर खोला। उनके दिल तेजी से धड़कने लगते हैं, उत्साह और घबराहट दोनों। जैसे ही भारी दरवाजा खटखटाया गया, बाहर तेज हवा चल रही थी। बंद करो उन्हें, घर के अंधेरे आलिंगन के अंदर सील कर दो, काट दो उन्हें, बाहरी दुनिया की सुरक्षा से दूर कर दिया गया है। उनकी फ्लैशलाइटों से एक भूल भुलैया जैसा आंतरिक भाग प्रकट हुआ। किशोर घर में उतरने लगे। मंद रोशनी वाले हॉलवे में उनके कदमों की आवाज गूंज रही है। टिमटिमाती फ्लैशलाइटें विचित्र आकृतियों को रोशन कर रही थी। दीवारें उनकी अपनी परछाइयां मानो उन्हें ताना मार रही हों। घरवाले उनके डर से खुश थे। फुसफुसाहटें उनके चारों ओर लिपटी हुई थी, उन पर आक्रमण कर रही थी इंद्रिया, एक अलौकिक कोरस जिसने सहरन पैदा कर दी। उनकी रीढ़ नीचे, उनका अर्थ अस्पष्ट हो गया। अलौकिक का पर्दा। डरावनी फुसफुसाहटों के बीच किशोरों को एक सजा हुआ कमरा मिला। यह सदियों पुराने अतीत का दर्पण है, सतह उनकी विकृत, उपहासपूर्ण छवियों को दर्शाती है। अचानक छाया से एक भूतिया औरत प्रकट हुई। उसका चेहरा पीड़ा से भरा हुआ था। उसकी उपस्थिति भर रही थी निराशा की जबरदस्त आभा वाला कमरा। महिला उसके पास आई। उसकी उंगलियां फैली हुई थी, ठंडी पीड़ा का स्पर्श जो किसी भी पीड़ा से बढ़कर था। नश्वर बेचैनी, मुक्ति के लिए उसकी मूक विनती कमरे में गूंज रही है। कमरा बर्फीले शून्य में बदल गया। तापमान जैसे जैसे फुसफुसाहट बढ़ती गई, हड्डियां गिरती गई, ठंडक कम होती गई और अधिक जोर से जिस हवा में उन्होंने सांस ली, उसका दम घुट गया। भागने के लिए बेताब वे चिल्लाते हुए शापित कमरे से भाग गए। तूफानी रात में केवल सामने के दरवाजे से होकर एक खाली क्षितिज सदन द्वारा स्वागत किया जाना दुःस्वप्न का कहीं पता नहीं चलता। ऊंचे बगीचे की सुरक्षा में किशोर खड़े थे। गहराई से जानने के लिए उनके दिल जोरों से धड़क रहे थे। उनकी आत्मा को एहसास हुआ कि उन्होंने अलौकिक का सामना किया है। उनका जीवन हमेशा के लिए भयावहता से चिह्नित हो गया। फुसफुसाहट का घर।